सो रिसेंटली आप सब लोगों ने ये न्यूज़ सुनी होगी कि S four hundred missile defence system जो रशिया आज के समय सप्लाई कर रहा था चाइना को, अचानक से इसकी सप्लाई रोक दी गई है। कुछ यूनिट चाइना के पास हैं, मगर बाकी जो पहुँचने थे रशिया ने सस्पेंड कर दी है इनकी डिलीवरी। ना इसका रीज़न क्या हो सकता है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, go to Google Play Store, download करो यहाँ पर StudyIQ एजुकेशन ऐप और यहाँ पर आप परचेज कर सकते हैं हमारा flagship UPSC कोर्स जिसके लिए ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। Don't forget to subscribe to StudyIQ and press the bell icon. Now S four hundred missile defence system, इसके बारे में बहुत सी वीडियोस बना चुका हूँ। ये क्या है मैं डिस्क्राइब नहीं करूंगा, आप सबको पता होगा। एयरक्राफ्ट, मिसाइल, कुछ भी अगर इसकी रीच में आता है तो उसको ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। मैक्सिमम रीच है इस एयर डिफेंस सिस्टम की 400 किलोमीटर्स और दुनिया भर में माना जाता है कि ये सर्वश्रेष्ठ एयर डिफेंस सिस्टम है और आज के समय तीन कंट्रीज इसको परचेज कर चुकी हैं फ्रॉम रशिया, टर्की, इंडिया और चाइना। और इन तीनों कंट्रीज में से सबसे पहला बायर था चाइना। चाइना ने 2014 में इसके लिए एक ऑर्डर प्लेस कर दिया था और रशिया ने ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम चाइना को प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया। और उसके बाद 2018-19 के बीच में चाइना ने काफ़ी बार S-400 को टेस्ट किया है, इवन मिलिट्री एक्सरसाइजेज में इसको टेस्ट किया विद वेरियस कंट्रीज। यहाँ पे आप देख पाएंगे द डिप्लोमेट का आर्टिकल है from 2019 report, China completes user trials of S four hundred defence system. मगर इस रिपोर्ट में बताया गया था कि चाइना ने जो मिसाइल टेस्ट किए हैं उसमें से कोई भी मिसाइल 400 किलोमीटर्स का नहीं है। तो इससे ये माना गया कि since China MTCR missile technology control regime का मेंबर नहीं है, जिस तरीके से इंडिया और रशिया हैं, तो चाइना यहाँ पर 400 किलोमीटर की जो मिसाइल हैं ये परचेज नहीं कर सकता ओपनली। अब सीक्रेटली रशिया ने अगर कोई मिसाइल प्रोवाइड किया हो वो अलग बात है, उस पर मैं कमेंट करूंगा नहीं, मगर हम ऑफिशियली देखें तो चाइना के पास जो forty N six E missile है ये नहीं है। वेराज ये मिसाइल रशिया इंडिया को सप्लाई कर पाएगा क्योंकि इंडिया एमटीसीआर का मेंबर है। तो देखो S-400 की टोटल 5 यूनिट चाइना ने इनिशियली ऑर्डर करी थी फ्रॉम रशिया। बाद में ये भी बात चल रही थी कि हो सकता है कि छठी यूनिट भी ऑर्डर करें, मगर रशिया ने ऑन टाइम चाइना को S-400 सप्लाई करना स्टार्ट कर दिया। और चाइना के पास आज के समय इसके 2 यूनिट हैं। ये भी न्यूज़ आ रही है, हालांकि कंफर्म हुआ नहीं है, कि चाइना एक S-400 की यूनिट लद्दाख के पास भी डिप्लॉय कर सकता है। हालांकि उन्होंने अभी डिप्लॉय किया नहीं है, कंफर्मेशन हुई नहीं है, मगर इस पे भी कुछ स्पेकुलेशन आ रही थी। तो जो बाकी का S-400 missile defence system China को मिलना था अगले साल के अंत तक, रशिया ने उसकी डिलीवरी रोक दी है। रशिया ने कहा है कि जो आपके पास है ठीक है, बाकी की डिलीवरी अभी के लिए हम सस्पेंड कर रहे हैं और हम आपको बताएंगे कि कब ये जो डिलीवरी है हम वापस रिज्यूम करेंगे। अब चाइना का जो स्टेट मीडिया है उसने इस बात को स्पिन दिया है। उन्होंने यहाँ पर यह बोला है कि एक्चुअली Russia में जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है अभी कंट्रोल में आई नहीं है, तो इसलिए उन्होंने डिले किया है, जबकि ये बात करेक्ट है नहीं। Russia ने ओपनली ये कहा है कि कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट इंडिया की S-400 डिलीवरी पर नहीं होगा, तो ऑब्वियस सी बात है जब इंडिया की डिलीवरी पर नहीं हो रहा तो चाइना की डिलीवरी पर कैसे होगा। सो इससे साफ लग रहा है कि चाइना का स्टेट मीडिया इस बात को ढक रहा है कि कहीं ना कहीं Russia चाइना से नाराज़ है और एक इशू को लेकर इन्होंने S-400 की जो सप्लाई है ये सस्पेंड कर दी है एक ऐसे टाइम में जब चाइना बहुत से फ्रंट्स खोल रहा है, एक जापान के अगेंस्ट, यूएस के अगेंस्ट, इवन अगेंस्ट इंडिया। तो जो ये मूव है Russia का ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे डेफिनेटली चाइना को सेटबैक पहुंचा है। सो अभी तो हमने बात करी है कि चाइना ने ऑफिशियली अपने जो मीडिया माउथपीस है उसके थ्रू क्या बोला है, मगर हम बाकी जो इवेंट्स हुए हैं उन सबको एनालाइज करें तो साफ दिखता है कि जो भी Russia ने यहाँ पर किया है इसका एक कोरिलेशन है। सिर्फ एक महीने पहले आप अगर देखो तो Russia में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट के साइंटिस्ट थे जो प्रेसिडेंट थे Saint Petersburg Arctic School of Science Academy के, इनका नाम था वैलरी मिटको। इनको Russia की सरकार ने अक्यूज किया कि आपने देशद्रोह किया है और आपने मिलिट्री सीक्रेट्स चाइना को प्रोवाइड किए हैं, और Russia ने ओपनली ये कहा कि हमने अपने देश में ये व्यक्ति पकड़ा है और आज के समय ये हाउस अरेस्ट में है क्योंकि इसने चाइना को मिलिट्री सीक्रेट्स बेचे हैं। तो Russia ने ओपनली चाइना पर यह भी आरोप लगाया कि चाइना स्पाइंग करवाता है Russia पर और Russia के जो मिलिट्री सीक्रेट्स हैं कि किस तरीके से ये वेपन्स बनाते हैं, किस तरीके से इनका मिलिट्री हार्डवेयर मैन्युफैक्चर किया जाता है, उसके सीक्रेट्स भी चोरी करने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे आप देख पाओगे सीएनएन का आर्टिकल है from June 2020, Russia accuse leading Arctic researcher of spying for China. तो एक बात तो यहाँ पर यह है। एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि S-400 का एक प्रीडिसेसर है और एक सक्सेसर है, मतलब कि S-400 से पहले का जो सिस्टम था वो था S-300 और इसके बाद का जो होगा ऑब्वियसली वो है S-500। Now China के मिलिट्री टाइज Russia से इतने स्ट्रांग है कि S-400 से पहले जो S-300 है इसका भी पहला परचेजर दुनिया में था चाइना, और करीब इन्होंने 5 से लेकर 6 यूनिट्स परचेज किए थे फ्रॉम Russia उस टाइम, और बाद में बहुत सी कंट्रीज ने S-300 को परचेज किया। अब देखो चाइना ने S-300 परचेज तो कर लिया और उसकी पेमेंट भी करी, मगर साथ ही साथ एक चालाकी भी करी। चाइना ने S-300 का जो डिज़ाइन है, जो इसकी टेक्नोलॉजी है, इसको कॉपी किया और इसका एक चाइनीज़ वर्जन प्रिपेयर कर दिया जिसका नाम है HQ-9। यहाँ पे आप देखोगे ये है चाइनीज़ HQ-9, कंप्लीट कॉपी है S-300 की। अब यहाँ पे आप पूछोगे कि वाओ चाइना ने इतना कुछ कर लिया तो Russia ने कभी पब्लिकली उनको एक्यूज नहीं किया कि आप कॉपी कर रहे हो हमारा हार्डवेयर।
वेल, देखो काफ़ी बार किया है, काफ़ी बार दबे शब्दों में, काफ़ी बार ओपनली। फॉर एग्जांपल 2019 में तो रशिया ने ओपनली कह दिया था कि चाइना जो रशिया की मिलिट्री टेक्नोलॉजी है ये चुराने की कोशिश कर रहा है और बहुत से जो इनके इक्विपमेंट है जो चाइनीज़ मेड है वो एक्चुअली रशियन हार्डवेयर की कंप्लीट कॉपी है। इसका एक और एग्जांपल है एस यू ट्वेंटी सेवन, जिसको कॉपी करके चाइना ने बना दिया अपना खुद का फाइटर जेट जे इलेवन। सो ये काफ़ी लंबे समय से होता आ रहा है। प्रॉब्लम यह है कि रशिया बहुत ही ज़्यादा निर्भर है ऑन चाइना। जो यूएस के सैंक्शंस हैं अंडर द काटसा एक्ट और फिर जो यूरोप के सैंक्शंस हैं, उसके अलावा जो तेल की कीमतें हैं ये क्रैश कर चुकी हैं। इन सब चीज़ों ने रशिया को काफ़ी डिपेंडेंट बना दिया है ऑन चाइना। सो इवन तो रशिया इन सब चीज़ों को लेकर काफ़ी अनॉयड है, ये ओपनली ये बात बोल भी चुके हैं कि मिलिट्री टेक्नोलॉजी की स्पाइंग गलत है, मगर तब भी for foreign exchange for money इन्हें अपने वेपन्स चाइना को बेचने होते हैं। सो ये जो मैंने आपको दो बातें बताई हैं, इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि इस बार क्या हुआ है कि चाइना ने फिर से कोशिश की है कि S-400 या फिर कोई और जो इनका मिलिट्री हार्डवेयर है या फिर कोई मिलिट्री टेक्नोलॉजी है, इसको ये कॉपी करे, इसको ये रशिया से चुरा ले। और रशिया ने इस बार चाइना को पकड़ लिया है। उन्होंने जो चाइनीज स्पाइंग थी ये रोक दी है, जो करप्शन हो रहा था ये भी रोक दिया है। और सिंस ये सब ऐसे टाइम में हो रहा है जब यूएस भी ओपनली ब्लेम कर रहा है चाइना को फॉर स्पाइंग, और ये कह रहे हैं कि ये लोग डिप्लोमेट्स के नाम पर स्पाइस भेजते हैं और जो इनकी काउंसलेट्स हैं, जो इनकी एम्बेसीज हैं, वहाँ पर बस जासूसी होती है बहुत ही हाई स्केल की। तो रशिया को भी यहाँ पर प्लेटफॉर्म मिल चुका है अपनी नाराज़गी जाहिर करने का। और देखो लॉन्ग टर्म में मुझे लगता नहीं है कि जो रशिया यहाँ पे कर रहा है इसका बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट होगा ऑन रशिया चाइना रिलेशंस। हाँ, रशिया ने सस्पेंड की है S-400 की डिलीवरी और इससे चाइना को मैसेज आएगा कि स्टॉप स्पाइंग ऑन अस, हम पे स्पाइंग करना बंद करो, हमारी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, जो हम हमारा दिमाग लगा के टेक्नोलॉजी प्रोड्यूस करते हैं, उसको कॉपी करना बंद करो। तो ये मैसेज रशिया ने लाउड एंड क्लियर सेंड कर दिया है चाइना को। मगर दोनों कंट्रीज की जो मिलिट्री कोऑपरेशन है, इकोनॉमिक कोऑपरेशन है, उसमें कुछ खास रुकावट नहीं आएगी क्योंकि रशिया बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट है ऑन चाइना। अनटिल यूएस और यूरोपियन यूनियन अपने सैंक्शंस रशिया से नहीं उठाते और साथ ही साथ जो तेल की कीमतें हैं ये वापस 80 डॉलर 90 डॉलर तक नहीं पहुंचती, आप रशिया से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो चाइना को लेकर न्यूट्रल होगा। जब तक ये सब नहीं होता तो रशिया चाइना के प्रति झुका रहेगा। सो ये है जियोपॉलिटिकल समीकरण, इससे आप समझ गए होंगे कि हुआ क्या है। वैसे ओवरऑल इंडिया को S-400 मिलेगा 2024 के बाद, तो तब भी जो भी रुकावट आई है इस वक्त रशिया और चाइना के रिलेशंस में, उसको भी आप अगर फैक्टर इन कर लो तो तब भी इंडिया से काफ़ी पहले चाइना को सारे S-400 के जो यूनिट्स हैं और ये इंटीग्रेट भी कर चुके होंगे S-400 को in their military. So for the time being ये है complete analysis of this topic. उम्मीद करता हूँ कुछ आपको जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.